Welcome guys, welcome back to your own channel options guide. तो आज की वीडियो क्रिप्टो करेंसी से रिलेटेड है एंड काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है, क्योंकि जो चीज़ें आज मैं शेयर करूंगा हो सकता है आप में से काफ़ी लोगों को ना पता हो। आज हम इस वीडियो में delta exchange india के बारे में बात करेंगे। अगर आप लोग इंडिया में रह के क्रिप्टो करेंसी में ट्रेड करना चाहते हैं तो आप सभी लोगों के लिए एक गुड न्यूज़ है कि अब delta exchange india का प्लेटफॉर्म लॉन्च हो चुका है एंड ये स्पेसिफिकली बना है इंडियन ऑडियंस के लिए। इस वीडियो में थोड़ा हम इस प्लेटफॉर्म का ओवरव्यू देखेंगे एंड आगे इस सीरीज की फर्दर वीडियोस में देखेंगे एग्जैक्टली इस प्लेटफॉर्म को आप कैसे यूज़ कर सकते हैं, कैसे आप ट्रेड्स कर सकते हैं, कौन-कौन सी स्ट्रैटेजीज आप क्रिप्टो में यूज़ कर सकते हैं एंड और सारी ऐसी बहुत सारी डिटेल्ड वीडियो आगे हम आपके लिए लाएंगे। लेकिन इस वीडियो में ओवरव्यू जानने की कोशिश करेंगे। अब चलिए, जैसे आप delta exchange india पे आएंगे आपको काइंड ऑफ ऐसा प्लेटफॉर्म दिखाई देगा। अब सबसे पहली चीज़ आपको यहाँ पे क्या दिखाई दे रही है, मेड फॉर इंडिया, यानी ये स्पेसिफिक प्लेटफॉर्म इंडियन ऑडियंस के लिए बना है। यहाँ पे जो आप डिपॉजिट करोगे वो भी आईएनआर में करोगे, इंडियन रुपी में करोगे, जो विड्रॉ करोगे वो भी आप आईएनआर में करोगे, जो आपका प्रॉफिट एंड लॉस होगा वो सब कुछ आईएनआर में ही दिखाई देगा आपको। अब कुछ इसके और इंपॉर्टेंट फीचर्स और फंक्शन हम देखते हैं। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या लिखा है, we are registered with FIU, government of India, यानी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के साथ ये रजिस्टर्ड है and are fully compliant with Indian regulations, यानी इंडियन जो भी रेगुलेशंस हैं वो ये फॉलो करते हैं। तो ये सबसे पहली चीज़ है, ये गवर्नमेंट अप्रूव्ड प्लेटफॉर्म है। अब इसके बाद एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ आती है, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, trade crypto without owning it. अभी आपने रिसेंटली सुना होगा कि क्रिप्टो में अब आपको थर्टी परसेंट टैक्स देना पड़ता है। अगर आप क्रिप्टो को होल्ड करते हैं तो आपको थर्टी परसेंट टैक्स देना पड़ता है एंड वन परसेंट टीडीएस भी लगता है। ये जो वीडीए टैक्स अनाउंस हुआ था, वर्चुअल डिजिटल एसेट टैक्स, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे ये टैक्स अनाउंस हुआ था। लेकिन यहाँ पे आप डायरेक्टली क्रिप्टो को बाय सेल नहीं करते हैं, आप यहाँ पे इस प्लेटफॉर्म में फ्यूचर एंड ऑप्शन में ट्रेड करते हैं क्रिप्टो के। तो यहाँ पे ये आपको थर्टी परसेंट टैक्स नहीं देना पड़ता, ना ही यहाँ पे आपको ये वन परसेंट टीडीएस देना पड़ता है। तो ये बहुत ही अच्छी चीज़ है। बहुत सारे लोगों को लगा था आप क्रिप्टो में ट्रेड करना पॉसिबल ही नहीं हो पाएगा क्योंकि इतना हाई टैक्स फिक्स्ड हो चुका है। तो उस चीज़ का सोल्यूशन ही आपको प्लेटफॉर्म दे देता है। इसके अलावा जैसे मैंने आपको बताया कि मार्जिन, पी एंड एल सब कुछ आपको आईएनआर में दिखाई देगा। आप जो डिपॉजिट करोगे, विड्रॉ करोगे वो भी आईएनआर में होगा। अब यहाँ पे फ्यूचर और ऑप्शन में आप ट्रेडिंग करते हैं। इंडिया का इकलौता ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसमें आप क्रिप्टो में फ्यूचर और ऑप्शन में ट्रेडिंग कर सकते हो। इसके अलावा कुछ और की फीचर्स क्या हैं कि बहुत कम कैपिटल से भी आप यहाँ पे स्टार्ट कर सकते हो। फॉर एग्जांपल बिटकॉइन का कॉन्ट्रैक्ट आप ऑलमोस्ट फाइव थाउजेंड से ट्रेड कर सकते हो, इथीरियम का कॉन्ट्रैक्ट ऑलमोस्ट ट्वेंटी फाइव हंड्रेड से ट्रेड कर सकते हो। तो आप कम कैपिटल से भी यहाँ पे स्टार्ट कर सकते हो। इसके अलावा twenty four into seven into three sixty five days market रहती है, यानी यहाँ पे मार्केट कभी भी क्लोज नहीं रहती। आपको आफ्टर ऑफिस आवर्स ट्रेड करना है या वीकेंड्स पे ट्रेड करना है, हर टाइम आप यहाँ पे ट्रेड कर सकते हैं, हर टाइम मार्केट यहाँ पे ओपन रहती है। इसके अलावा डेली एक्सपायरीज, यहाँ पे आपको डेली एक्सपायरीज का भी ऑप्शन मिलता है, वीकली का भी मिलता है, इनफैक्ट मंथली का भी मिलता है। तो आप जिसमें चाहे जैसी स्ट्रैटेजीज है आपकी, लोगों की अलग अलग ऑप्शन स्ट्रैटेजीज होती हैं, कोई वीकली स्ट्रैटेजीज इंप्लीमेंट करता है, कोई डेली करता है, तो आप अपने टाइप की स्ट्रैटेजीज यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, इंप्लीमेंट कर सकते हैं। हर टाइप की एक्सपायरी यहाँ पे अवेलेबल है। इसके अलावा मार्जिन बेनिफिट भी मिलता है यहाँ पे, do more with less, smart margining option. जैसे कि हम हेजिंग करके चलते हैं इंडियन मार्केट में, निफ्टी बैंक निफ्टी में अगर आप हेज करते हैं ऑप्शंस को, फ्यूचर्स को, तो आपका मार्जिन रिड्यूस हो जाता है, टोटल मार्जिन। सेम वे में वही मार्जिन बेनिफिट आपको यहाँ पे भी मिलता है, तो आपका मार्जिन यहाँ पे काफ़ी कम हो जाता है। एंड अगर आप अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन चेक कर सकते हैं, वहाँ आपको लिंक मिल जाएगा। एंड लिंक के थ्रू अगर आप ओपन करेंगे तो स्पेशल आपको टेन परसेंट डिस्काउंट भी मिलेगा आपके trading fees में, तो आप एक बार वो भी चेकआउट कर सकते हैं। अब इसके अलावा बहुत ही सिंपल अकाउंट ओपनिंग प्रोसेस है, जैसे कि नॉर्मल आप डीमैट अकाउंट ओपन करते हैं उसी तरीके से प्रोसेस है। विद इन वन मिनट आपकी केवाईसी हो जाती है। सेम आपको आधार कार्ड और पैन कार्ड अपलोड करना है, उसके अलावा अपना बैंक लिंक करना है, और फिर अभी आप करंटली I am P S के थ्रू डिपॉजिट कर सकते हैं। थोड़े टाइम बाद नेक्स्ट मंथ से यूपीआई का ऑप्शन भी आपको मिलने लग जाएगा, आप यूपीआई के थ्रू भी डिपॉजिट कर पाएंगे। और उसके बाद इतना सा प्रोसेस है और उसके बाद डायरेक्टली आप ट्रेडिंग स्टार्ट यहाँ पे कर सकते हैं। तो बहुत ही सिंपल साइन अप का भी प्रोसेस है। तो चलिए एक बार मैं आपको डिपॉजिट करके दिखा देता हूँ। तो जैसे मैं यहाँ पे लॉगिन कर लेता हूँ, सबसे पहले मेरा ऑलरेडी अकाउंट है तो, तो जैसे ही लॉगिन किया है काइंड ऑफ इस टाइप का ओवरव्यू दिखाई देता है आपको। अभी ये करंटली ऑप्शन चेन दिखाई दे रही है आपको बिटकॉइन की। तो सिमिलर जैसे नॉर्मल ब्रोकर में आपको चार्ट्स मिलता है, ऑप्शन चेन मिलता है, यहाँ भी आपको वो सारे फीचर्स मिलते हैं। एक बार मैं आपको फंड्स ऐड करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे हमें ऑप्शन दिख रहा है ऐड फंड्स का, उस पर मैं जाऊँगा। अभी करंटली आप I am P S के थ्रू ऐड कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे वन लाख रुपीज़ ऐड कर लेता हूँ, मैं one lakh I N R deposit करना चाहता हूँ, तो यहाँ पे मैं कंटिन्यू टू पे के ऑप्शन पे जाऊँगा। उसके बाद मुझे यहाँ I am P S की डिटेल्स दिखाई देंगी, जिस अकाउंट में मुझे ऐड करना है, और मेरा अकाउंट ऑलरेडी लिंक है तो वो ऑलरेडी दिखा देगा कौन सा मेरा अकाउंट है जिससे पैसे डिपॉजिट होंगे। तो मैं अपनी एक बार ऐप से यहाँ पे डिपॉजिट कर देता हूँ वन लाख रुपीज़ जो यहाँ पे मैंने सेलेक्ट किया है। सो यहाँ पे मैंने ऐड कर दिया है और जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे मुझे दिखा रहा है वन लाख रुपीज़ मेरे डिपॉजिट हो गए हैं और काइंड ऑफ यहाँ पे आपको डॉलर में भी दिख रहा होगा। ठीक है, अब यहाँ पे कन्वर्जन क्या है, यहाँ पे एक बहुत अच्छी चीज़ है कि यहाँ पे एक स्टैंडर्ड कन्वर्जन है। पर डॉलर एट्टी फाइव रुपीज़ का स्टैंडर्ड कन्वर्जन यहाँ पे लगता है, यानी कोई भी स्प्रेड नहीं है यहाँ पे। फॉर एग्जांपल आप एट्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ यहाँ पे डिपॉजिट करते हैं तो आपको वन थाउजेंड डॉलर मिलते हैं, और सिमिलरली अगर आप वन थाउजेंड डॉलर विड्रॉ करेंगे तो आपके अकाउंट में एट्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ आ जाएंगे। तो एक सेम कन्वर्जन है, स्टैंडर्ड कन्वर्जन है, एक स्टैंडर्ड प्राइस डिसाइडेड है और उसी के अकॉर्डिंग कन्वर्जन होगा डिपॉजिट के टाइम भी और विड्रॉ के टाइम भी। तो यहाँ पे पैसे डिपॉजिट हो गए। एक बार मैं थोड़ा आपको ट्रेड दिखा देता हूँ कैसे आप ट्रेड करते हैं।
अब मैं यहाँ पे जैसे मार्केट्स पे आता हूँ, मार्केट्स में मैं फ्यूचर्स के चार्ट अगर देखना चाहूँ तो ये मेरा बिटकॉइन का चार्ट है। अभी करंटली क्या चल रहा है, अब यहाँ पे भी सारे इंडिकेटर्स लगते हैं। अब देखो ये काइंड ऑफ ना ट्रेडिंग व्यू की चीज़ें ही आपको देता है। मैं जैसे यहाँ पे इंडिकेटर लगाता हूँ, हम कौन सा इंडिकेटर नॉर्मली यूज़ करते हैं, सुपर ट्रेंड। एक बार मैं मार्क करके देखता हूँ कि यहाँ पे क्या हो रहा है सुपर ट्रेंड पे। अब ये मेरा वन आवर का चार्ट है, लेकिन नॉर्मली हम इंट्राडे ट्रेड्स कहाँ करते हैं, फाइव मिनट में। फाइव मिनट का टाइम फ्रेम यहाँ पे यूज़ करते हैं। अब आज ही देखो आप क्या हुआ, ब्रेकआउट मिला, मार्केट ने डिप किया, सुपर ट्रेंड पे सपोर्ट लिया और फिर बाउंस बैक। तो सुपर ट्रेंड यहाँ परफेक्टली काम करता है। इसे क्लियरली आपको ये भी दिख रहा है कि ठीक है, जो सेम चीज़ें हम वहाँ यूज़ करते हैं, चलो जो आगे वीडियोस आएंगे उनमें डिटेल में इन चीज़ों की बात करूंगा। एक बार मैं आपको ट्रेड लेके यहाँ पे दिखा देता हूँ। For example super trend buy sign बता रहा है एक बार, यानी मुझे बुलिश साइन मिल रहा है। यहाँ पे मैं इसके फ्यूचर्स को एक बार बाय करता हूँ, जैसे मार्केट प्राइस पे बाय करते हैं। और यहाँ पे लिवरेज का भी ऑप्शन आता है कि आपको कितने लिवरेज लेनी होती है, twenty five, twenty five X, fifty X, even hundred X भी ले सकते हैं। हम for example five X use करते हैं, अभी ज़्यादा लिवरेज यूज़ नहीं करते। और अब यहाँ पे क्या हो रहा है, आपको क्वांटिटी वैसे सोचनी पड़ती है, यार मेरे पास इतना कैपिटल है, मैं कितनी क्वांटिटी लूँ। यहाँ पे आपको परसेंटेज का ऑप्शन मिल रहा है। मान लो मेरे कैपिटल का मैं सिर्फ ट्वेंटी फाइव परसेंट यूज़ करना चाहता हूँ, तो मैंने ट्वेंटी फाइव परसेंट ऑप्शन डाला और मैंने यहाँ पे बाय पे क्लिक कर दिया। ठीक है, यहाँ पे प्लेस ऑर्डर, जैसे ही प्लेस किया यहाँ पे मैसेज आ गया कि मेरा ऑर्डर एग्जीक्यूट हो चुका है क्योंकि मैंने मार्केट ऑर्डर डाला था। अब यहाँ पे बाय ऑर्डर डाला है मैंने और अब यहाँ पे मेरा पी एंड एल दिखाने लगा है। अब यहाँ पे जैसे मुझे एग्जिट ऑर्डर डालना है तो यहाँ मैं एक्स पे क्लिक करूँगा और अभी लिमिट प्राइस पे डाल देता हूँ। जैसे अब क्वांटिटी पहले से फिल्ड है, जो टोटल क्वांटिटी थी इसे भी मैं कम ज़्यादा कर सकता हूँ कि कितने परसेंटेज में मुझे सेल करना है इसे। इसके अलावा मैं यहाँ पे प्राइस डाल देता हूँ, जैसे सिक्सटी नाइन वन हंड्रेड टेन पे ये सेल हो जाए, सिक्सटी नाइन एट्टी नाइन पे मेरा एंट्री प्राइस ये है, अभी ये चल रहा है तो मैं चाहता हूँ sixty nine one hundred ten पे ये सेल हो जाए, मैं कंफर्म कर देता हूँ। ठीक है, तो जब ये प्राइस आएगा तो यहाँ पे ऑटोमेटिकली ये सेल हो जाएगा। इतना ही सिंपल है, यानी नॉर्मली है, ऐसे कुछ ज़्यादा टेक्निकल नॉलेज आपको नहीं चाहिए। नॉर्मल जैसे आप ट्रेडिंग करते हैं सेम वे में ट्रेडिंग है, बस यहाँ पे क्रिप्टो में आप ट्रेड कर रहे हैं। अब इसकी थोड़ी मैं आपको फीस स्ट्रक्चर भी बता देता हूँ कि कैसा इसका फीस स्ट्रक्चर है। जैसे पहले वेबसाइट्स पे आए थे वैसे ही यहाँ पे आपको इसके अलावा twenty four into seven customer support का भी ऑप्शन अवेलेबल है, क्योंकि twenty four into seven market trade होती है तो वही आपको कस्टमर केयर सपोर्ट भी मिलता है यहाँ पे। एंड आप वेब पे भी ट्रेड कर सकते हैं, इसकी मोबाइल ऐप है, आप वहाँ से भी ट्रेड करते हैं, वो दोनों ऑप्शन भी मिलते हैं। अब यहाँ पे हमें ट्रेडिंग फ़ी देखनी थी। अब यहाँ पे लोअर साइड हमें ट्रेडिंग फ़ी का ऑप्शन दिख रहा है, तो कितनी ट्रेडिंग फ़ीस है वो भी एक बार देख लेते हैं। ऑप्शन ट्रेडिंग में zero point zero three percent into order notional value, जो काफ़ी लोअर आता है। अगर आप कंपेयर करेंगे किसी भी और क्रिप्टो प्लेटफॉर्म से तो उनमें ये सबसे लो फीस चार्ज करता है। और यहाँ पे एक और इंपॉर्टेंट चीज़ है कि मैक्सिमम टेन परसेंट की कैपिंग है। फॉर एग्जांपल आप एक ऑप्शन में ट्रेड कर रहे हैं नॉर्मल निफ्टी के, उसका प्राइस बहुत कम है, आप जीरो हीरो प्ले कर रहे हैं, आपने हंड्रेड रुपी का बाय किया, उसमें ट्वेंटी रुपीज़ आपकी ब्रोकरेज ही लग जाती है, फिर कुछ टैक्सेस लग जाते हैं, तो twenty two twenty three rupees वो पहुंच जाते हैं।
तो यानी आप ऑलमोस्ट 23% ब्रोकरेज और फी पे कर रहे हो, लेकिन यहाँ पे वो कैप्ड है। अगर 10% से ज़्यादा फीस भी लगती है तो ये आपसे मैक्सिमम 10% ही चार्ज करेगा। तो जैसा मैंने बताया लोएस्ट फी चार्ज करते हैं बाकी किसी भी और प्लेटफॉर्म से अगर आप देखोगे। सो ये एक ओवरऑल रिव्यू वीडियो थी delta exchange india के बारे में, और जैसा आप देख सकते हो अच्छा प्लेटफॉर्म है, काफ़ी अच्छे से डेवलप भी किया है, बहुत ही सिंपल है एंड यूज़ करने के लिए, तो आप इसे ज़रूर चेकआउट कर सकते हैं। फ्री अकाउंट ओपनिंग है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से आप अकाउंट ओपन करेंगे तो आपको 10% डिस्काउंट भी मिलेगा, तो उसे ज़रूर चेक कर ले। फर्स्ट कमेंट में भी मैं आपको लिंक दे दूंगा। तो होप आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। एंड अब आगे इस सीरीज़ में इसकी और एडवांस वीडियोस भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा, तो अगर आप वो चाहते हैं, क्या-क्या टॉपिक्स चाहते हैं कवर करें, वो भी मुझे कमेंट्स में बता सकते हैं। तो ये थी आज की और वीडियो, होप आपको अच्छी लगी होगी तो लाइक ज़रूर कर दें, एंड चैनल पे नए हैं अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें।